STOCK TRADING 360 में दोस्तों मैं आपका फिर से स्वागत करता हूँ एक जाने माने stock TGV SRAAC LIMITED के बारे में। काफ़ी अच्छे एंड शानदार इन्होंने रिजल्ट्स पेश किए हैं। आज बात करते हैं हम इसके टीजीवी के बारे में। तो टीजीवी जो है एक ये एक छोटा सा एक केमिकल स्टॉक है, काफ़ी अच्छी कंपनी है जो अपना ये chlor alkali products and chloromethane and fatty acids के प्रोडक्शन में डील करती है कंपनी। सो टीजीबी जो स्टॉक है काफ़ी जाना माना स्टॉक है और काफ़ी अच्छे रिटर्न्स इस कंपनी ने कंपनी से अभी आप एक्सपेक्टेड हैं कि क्योंकि रिजल्ट्स जो हैं काफ़ी ज़्यादा शानदार हैं। बात करें इसके हम फंडामेंटल्स की तो छोटे से मार्केट कैप की कंपनी है नौ सौ पचानवे करोड़ की, जिसका करंट प्राइस है तिरानवे रुपये। एंड बावन वीक हाई की बात करें तो 110 पर ये बावन वीक हाई लगा चुका है, जिसमें बावन वीक जो लो है वो 32 के आसपास है, पाँच बत्तीस रुपये का है। स्टॉक पी की बात करें तो तीन दशमलव छः छः का है और इंडस्ट्री पी की बात करें तो इंडस्ट्री पी इसका 21 का है। तो आप उस उसके कंपैरिजन में देखेंगे इंडस्ट्री पी में तो काफ़ी ज़्यादा अंडर वैल्यूड स्टॉक है। कंपनी का जो कंपनी का अगर बात करें हम प्लेस्ड परसेंटेज की तो कंपनी पर कंपनी के मात्र दशमलव तीन दशमलव तीन शून्य परसेंट जो है वो इनके जो शेयर्स हैं वो गिरवी हैं। बाकी कर्जे की बात करें तो डेट कंपनी पर 428 करोड़ का है। तो बात करते हैं इसके चार्ट की, तो आप चार्ट पे देखेंगे कि इसने अपने 50 डीएमए को रेस्पेक्ट किया है एक तेज़ी के बाद में दिन कंसोलिडेशन। अभी 50 डीएमए से थोड़ा सा ऊपर है, बट ये बावन वीक अपने जो हाई है इसका इसको क्रॉस कर देगा। 100 के लेवल को ये जल्दी क्रॉस कर देगा आने वाले कुछ ही सेशंस में। एंड बात करते हैं इसके रिजल्ट्स की, तो आप रिजल्ट्स देखेंगे कितना शानदार इसका रिजल्ट्स आया है। जो इस क्वार्टर में जो रिजल्ट्स है वो पाँच सौ छियानवे करोड़ का कंपनी को प्रॉफिट हुआ है, जो जून क्वार्टर में दो सौ इक्यावन करोड़ का था। तो आप देखेंगे कि यहाँ से जस्ट डबल हो चुका है। और अगर हम मार्च क्वार्टर की भी बात करें तो यहाँ से भी इसमें अच्छी खासी बढ़त कंपनी के रेवेन्यू में आ, इस स्टॉक ने, इस कंपनी ने प्रदर्शित की है। तो काफ़ी अच्छा स्टॉक है। एंड अगर मैं बात करूँ इसके नेट प्रॉफिट की, तो जो नेट प्रॉफिट इसका दस करोड़ का था इस स्टॉक का, वो अभी बढ़कर 148 करोड़ का हो चुका है। तो आप देखिए कि चौदह पंद्रह पंद्रह गुना के आसपास इसका जो प्रॉफिट है, नेट प्रॉफिट है, वो इतना ज़्यादा इंक्रीज़ हो चुका है। एंड ईपीएस की बात करें जो पॉइंट नाइन वन है वो यहाँ पर थर्टीन पॉइंट एट जीरो है। तो आप सोच सकते हैं कि एक बड़ी तेज़ी आ सकती है इस स्टॉक के अंदर। रिजर्व्स की बात करें तो जैसा कि मैंने ऊपर डेट की बात करें तो चार सौ अट्ठाईस करोड़ का डेट है कंपनी पर और छः सौ छत्तीस करोड़ का जो है ये रेवेन्यू है कंपनी का। तो आप देखेंगे रेवेन्यू जो है इनका बढ़ता जा रहा है। एंड अभी काफ़ी अच्छा जो कंपनी के पास रिजर्व पड़ा हुआ है, तो ये ऑलमोस्ट डेट फ्री कंपनी है। प्रमोटर्स की होल्डिंग की बात करें तो प्रमोटर्स की होल्डिंग भी अच्छी खासी होल्डिंग है, जिस जिस हिसाब से ये छोटा सा स्मॉल कैप का स्टॉक है, 63.8 है और कंसिस्टेंसी बनी हुई है प्रमोटर्स की होल्डिंग में। एंड डी I I की होल्डिंग भी इसमें इस स्टॉक में है। जिस जिस तरह से छोटा सा स्टॉक है उस हिसाब से आप देखेंगे कि इसमें एफ डी I I की भी एंट्री है, होल्डिंग बनी हुई है। पब्लिक की होल्डिंग मात्र छत्तीस दशमलव आठ शून्य है। तो आप देखेंगे कि यहाँ से क्योंकि रिजल्ट्स काफ़ी ज़्यादा शानदार इनके आए हैं तो यहाँ से एक, एक बड़ी तेज़ी दिखा सकता है, क्योंकि बीस परसेंट का अपर सर्किट है तो कल इस स्टॉक में आपको अच्छी तेज़ी दिख सकती है अभी कुछ सेशंस तक। और ये जो बावन वीक हाई है ये इसको जल्दी क्रॉस करते हुए दिखेगा स्टॉक, क्योंकि बावन इसकी जो बुक वैल्यू है वो काफ़ी अच्छी है। तो यहाँ पर मैं आप बोलूँगा आपको ये वन फिफ्टी का लेवल आपको जल्दी ये स्टॉक दिखा देगा अभी शॉर्ट टर्म में। तीन महीने के अंदर आपको ये वन फोर्टी टू वन फिफ्टी तक का टारगेट आपको शॉर्ट टर्म में दिखा सकता है। तो मेरे एंड से एक बाय कॉल है गाइज आप लोगों के लिए, बाकी आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से भी कंसल्ट कर सकते हैं। मैंने आपको रिजल्ट्स बताए, इसके रिजल्ट्स काफ़ी उम्दा रिजल्ट हैं और पंद्रह गुना कंपनी को पिछले क्वार्टर से इस क्वार्टर में प्रॉफिट हुआ है। तो एक बाय कॉल है गाइज एंड जहाँ तक है मैं भी इस स्टॉक को कल बाय करने की ट्राई करूँगा अगर इफ़ अगर ये अपर सर्किट में ओपन नहीं होता है तो। तो thank you so much guys and please also consult with your financial advisor before you buy और sell any stock recommended by this channel. Thank you so much guys and all the best. जल्द हाश जल्द हाजिर होता हूँ एक नए स्टॉक के साथ। Thank you so much.